नवश्कार, कुलेस्ट्रॉल एक मोम जैसा परधार्थ है जो खून में पाया जाता है। कुलेस्ट्रॉल की जरुवत हल्दी सेल्स के निर्माण के लिए होती है। शरीर को एक्टिव रूप से काम करने और विटामिन का उतपादन करने के लिए अच्छे कुलेस्ट्रॉल की जरूरत होती है। अगर शरीर में कुलेस्ट्रॉल का लेवल ज्यादा हो जाए तो सेहत पर पुरासर पढ़ सकता है। आज हम आपको घरेलू तरीके से कॉलेस्ट्रॉल लेवल कम करने के उपाय बताएंगे. नमबर एक पर हल्दी हल्दी लगबग हर घर में आसानी से मिल जाता है. इसमें कर्क्यूमिन पाया जाता है. हल्दी पाउडर एंटी आक्सिडेंस का एक रिच सोर्स है और इसमें एंटी इंफर्मेट्री गुण पाय जाते हैं. कर्क्यूमिन से भरपूर हल्दी कॉलेस्ट्रॉल के स्थर को कम करने में मदद करती है. नमबर दो पर है काली मिर्च काली मिर्च में पीपैरीन पाया जाता है जो एक महान एंटी आक्सिडेंट है. काली मिर्च में एंटी बैक्टिरियल गुण पाय जाते हैं जो कलेस्ट्रॉल लेवल को नियंतरन में रखने का काम करते हैं. दालचीनी दालचीनी एक बढ़िया मसाला है जो पुरानी दिल की बिमारी को मैनेज करने के साथ कई स्वास्त लाब के साथ आता है. ये प्रभावी रूप से नेच्रल इंसुलेन उत्पादन का समर्थन करते हैं इस प्रकार खून कलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करते हैं. मेथी मेथी कई स्वास्त लाबों से भरा हुआ होता है और उनमें से एक कलेस्ट्रॉल को कंच्रोल करना है. मेति में कुछ कमपाउन होते हैं जो आतों और लिवर में कलेस्टरोल के एब्जोब को धीमा करने के प्रॉपर्टी होती है नबर पांच पर है अजवाईन अजवाइन में fatty acid और dietary fiber पाया जाता है जो cholesterol के level को बनाये रखने में मदद करता है अजवाइन में antioxidants के गुण होते हैं जो शरीर को संक्रमन्ट से लड़ने में मदद करते हैं और शरीर के cholesterol level को normal range में रखने का काम करते हैं